अपोलो 13 के मून से बस 200 किलोमीटर दूर होने के बाद भी इसको मून पर लैंड नहीं करवाय जाता खास कर तब जब इसको मून लैंडिंग के लिए भेजा गया था इसकी वज़ा थी स्पेश शिप में एक धमाका अब सवाल था कि एस्ट्रोनोट्स को जिन्दा वापिस कैसे लाया जाए उस रॉकिट में कुछ टेक्निकल फेलियर की वज़ा से एक शौट सर्किट होता है और प्यॉर ऑक्सीजन आराम से आग पकल देती है जिस वज़ा से एक ऑक्सीजन टैंक ब्लास्ट हो जाता है इसके बाद मून पर जाकर वापिस आना एकदम इंपॉसिबल और रिस्की होता है लेकिन लॉंज के छे दिन बाद एस्ट्रोनोट्स फाइनली सेफली अर्थ पर आ जाते हैं